एक तो श्री गुरुनानक देव जी का पाँच सौ तिरपनवां गुरु पर्व, दूसरे टीवी पत्रकार अजीत अंजुम जिन्हें किसान आंदोलन को कवर करने के लिए प्रतिष्ठित कुलदीप नैयर अवार्ड से नवाजा गया है। अनेकों बधाइयाँ। एक ऐसी शख्सियत जिसने किसान आंदोलन को विश्व में जन जन तक पहुंचाया, जिसने किसान, किसानियत व उनकी समस्याओं से भारत को अवगत करवाया, लोगों को दिखाया क्यों भारत कभी किसी का गुलाम नहीं रहा। इस आंदोलन से एक जो सबसे बड़ी बात सामने आई वो थी लंगर की अवधारणा, जिसे धर्म, जाति, रंग, नस्ल, उम्र, लिंग या सामाजिक स्थिति की परवाह किए बिना सभी लोगों के बीच बनाए रखने के लिए डिजाइन किया गया था। ये एक अभिनव दान था। राजा चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा चौथी शताब्दी की शुरुआत में दिया गया था, जिसे हिंदू धर्म में भंडारा कहा गया है। इसी तर्ज पर सिख धर्म के पहले गुरु गुरु नानक देव जी द्वारा सन चौदह सौ इक्यासी के आसपास लंगर या मुफ्त सामुदायिक रसोई स्थापित की गई थी। ये आज सिख धर्म की पहचान है। दिल्ली हाईवे पर पंजाब, हरियाणा व देश के अन्य प्रांतों से किसान आंदोलित थे। लाखों की संख्या में किसान ठिठुरती ठंड में टेंट सिटी के रूप में जमे हुए थे। सिख लंगर चौबीस सात चलाए जा रहे थे, जहां जो लंगर में बैठ जाता है उससे बिना जात पात व धर्म पूछे भोजन खाए बिना नहीं जाने दिया जाता। आंदोलन में अनुशासन सिख परंपरा को चरितार्थ कर रहा था। खाना बनाने में आधुनिक तंत्र का प्रयोग देख अनुमान लगाया जा सकता था कि देश के किसान किस हद तक विकसित हो चुके हैं। देखा जाए तो सभी सेवादार जीन्स पैंट पहने मिल जाएंगे, लेकिन किसी ने भी भारतीयता को नहीं छोड़ा। वास्तव में यह आंदोलन हमारे देश में हुई देहाती तरक्की की नुमाइश थी जो इको फ्रेंडली थी। कोई प्रदूषण भी नहीं था। दर्शनार्थ लोगों में होड़ सी लगी हुई थी। विश्व प्रसिद्ध फोटोग्राफर रघु राय ने भ्रमण के बाद बताया कि इससे बड़ा आंदोलन उन्होंने आज तक नहीं देखा। जब मैं भारत की विजुअल हिस्ट्री देखता हूं तो सबसे बड़ी बात जो सामने आती है कि ग्लोबलाइजेशन के तीस साल बाद भी भारत में दूध की नदियां बह रही है। लोग हुक्का गुड़गुड़ा रहे हैं। मैं कह सकता हूं भारत पूरी तरह से जिंदा है। मुझे अपने इस भारत पर गर्व है। मेरा पूर्ण विश्वास है यह आंदोलन इस देश को एक नए पथ पर ले जाएगा। उनके अनुसार देखने योग्य बात है कि इतनी आधुनिकता के बाद भी शुद्ध भारतीयता के दर्शन किए जा सकते हैं। इस कड़क सर्दी में किसानों के जुनून को सलाम करना चाहिए। अंततः चुनाव के डर से कानून वापस लेना पड़ा। ये हमारे लोकतंत्र की विजय थी। हमारे किसानों ने दिखा दिया कि आखिर गांधी के देश में गांधीगिरी से मदमस्त हाथी को पस्त किया जा सकता है। सिखों की ऐसी मानव सेवा पर यह संस्थान नोबेल प्राइज पाने का पूरी तरह से हकदार है।
सच्चे मानों में ये अजीत अंजुम ही थे जिन्होंने आंदोलन की इस सच्ची तस्वीर से भारत को अवगत कराया। हमें भारत की ऐसी परंपराओं के साथ अजीत अंजुम जैसे पत्रकारों पर भी गर्व है। history of of farrukhabad की ओर से अंजुम जी को अनेकों बधाइयाँ। पाँच सौ तिरपनवें गुरु नानक देव जी गुरु पर्व पर सभी सिख भाइयों को लख लख बधाइयाँ।